हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का जो हमारा प्लान है वो है हमारा 10 फीट बाय 55 फीट का प्लान, यानी कि 10 फीट इसका फ्रंट है और 55 फीट इस प्लान की लंबाई है। अगर हम इस प्लान के स्क्वायर फीट में बात करें तो ये हमारा पाँच पाँच सौ पचास स्क्वायर फीट का प्लॉट है। गज में बात करेंगे तो ये हमारा इकसठ गज का प्लॉट है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप भी अपने घर का नक्शा हमसे बनवाना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा इसमें इसका एक मंजिल बनाने में कितना खर्चा आएगा, कितने कॉलम्स इसमें दिए जाएंगे, कॉलम साइज़ क्या रहेगा, आउटर वॉल इनर वॉल कितनी दी जाएगी, ये सब मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। बात करते हैं इसकी डायमेंशंस की, तो स्टार्ट करते हैं कार पार्किंग, bike parking से। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमने bike parking का एरिया प्रोवाइड किया है। नौ फीट नौ इंच बाय नौ फीट तीन इंच का आपको यहाँ पर कार bike parking मिलेगी। तो यहाँ पर आपकी बाइक ईजिली आ जाएगी। यहाँ पर हमने तीन फीट चौड़ी स्टेयर्स प्रोवाइड किए हैं, तो यहाँ से हम अपने फर्स्ट फ्लोर पर जाएंगे। जैसे हम एंट्री करते हैं तो ये हमारा पूरा हॉल एरिया यानी कि लिविंग एरिया आपको यहाँ पर मिलेगा। नौ फीट तीन इंच बाय नौ फीट छः इंच का आपको यहाँ पर लिविंग एरिया मिलेगा। इसकी विंडो हमने यहाँ पर दे रखी है, चार फीट चौड़ी विंडो है ताकि हमारे हॉल में वेंटिलेशन यानी कि रोशनी सही रहे। जैसे आप आगे बढ़ोगे तो यहाँ पे तीन फीट ग्यारह इंच चौड़ी आपको गैलरी मिलती है। इसके सामने आपको मिलता है कॉमन टॉयलेट बाथरूम जो आपके फैमिली मेम्बर्स और गेस्ट दोनों यूज़ कर सकते हैं। तो पाँच फीट बाय छः फीट का आपको कॉमन टॉयलेट बाथरूम मिलेगा। इसका वेंटिलेशन हमारे ओटीएस से कनेक्ट है, तो ये हमारा ओटीएस का पोर्शन है। दो फीट छः इंच बाय पाँच फीट चार इंच का आपको ओटीएस यहाँ पर मिलेगा। फिर इसके बराबर में आपको मिलता है एक किचन, आठ फीट बाय पाँच फीट का आपको यहाँ पर एक किचन मिलेगा। इस किचन की विंडो हमने यहाँ पर दे रखी है, तीन फीट चौड़ी विंडो दी है जो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है, तो किचन की जो भी स्मेल होगी वो इसके थ्रू पास आउट हो जाएगी। फिर हमने इस पूरे प्लान के अंदर एक बेडरूम प्रोवाइड किया है। बेडरूम के साथ आपको मिलेगा ड्रेसिंग एरिया, आप चाहो तो इसको स्टोर बना सकते हो या अटैच बाथरूम बना सकते हो उसको। तो बेडरूम जो है वो हमारा नौ फीट तीन इंच बाय ग्यारह फीट नौ इंच का आपको यहाँ पर बेडरूम मिलेगा। इसी बेडरूम में से हमने डोर प्रोवाइड किया अपने ड्रेसिंग एरिया के लिए, तो आप चाहो तो इसको स्टोर भी बना सकते हो। चार फीट बाय चार फीट का आपको यहाँ पर ड्रेसिंग एरिया मिलेगा। फिर इस बेडरूम के साथ हमने यहाँ पर एक और डोर प्रोवाइड किया अपने ओटीएस में आने के लिए। तो ये हमारा ओटीएस का पोर्शन है, चार फीट बाय चार फीट ग्यारह इंच का आपको यहाँ पर ओटीएस मिलेगा ताकि हमारे बेडरूम के अंदर रोशनी सही रहे। इसकी आउटर वॉल हमने यहाँ पर इस साइड की और इस साइड की हमने चार वो साढ़े चार इंच की प्रोवाइड की है और यहाँ पर हमने नौ इंच की रखी है और बैक साइड में भी हमने नौ इंच की वॉल प्रोवाइड की है।
इसमें टोटल कॉलम्स जो हमने दिए हैं, वो बारह कॉलम्स दिए कॉलम साइज़ हमने नौ इंच बाय बारह इंच का रखा है। और इसका एक मंजिल बनाने में जो लगभग खर्चा आएगा, वो सत्रह लाख के आसपास आएगा। वो सॉरी कॉलम साइज़ जो हमने रखा है, वो नौ इंच बाय नौ इंच का रखा है। तो ये था हमारा आज का प्लान। आशा करता हूँ प्लान पसंद आया होगा। अगर प्लान पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मुलाकात होती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर।